ऑडियो 16 पुस्तक ईश्वर और उसकी अनुभूति। लेखक वेदमूर्ति तपोनिष्ठ पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। शीर्षक, उपासना बिना कल्याण नहीं। चंद्रमा तब चमकता है जब उस पर सूर्य चमकता है। जब वह चमक उसे प्राप्त नहीं होती है तो अमावस्या के दिन यथास्थान रहते हुए भी उसका अस्तित्व लुप्त प्राय ही रहता है। होते हुए भी न होने जैसी स्थिति उसकी रहती है। पृथ्वी के उतने भाग में दिन रहता है जितने पर सूर्य की किरणें पड़ती हैं। जितने भाग पर वे नहीं चमकती, वहाँ घोर अंधकार छाया रहता है और हाथों हाथ सूझ नहीं पड़ता। यही बात आत्मा के संबंध में है। उस पर जब परमात्मा का प्रकाश चमकता है तो उज्जवल और दीप्तिमान दिखता है। और जब वह चमक बंद हो जाती है तो मानव शरीरधारी एक निकृष्ट नर पशु के रूप में एक घृणित एवं निकम्मा अस्तित्व मात्र ही दृष्टिगोचर होता है। परमात्मा से दूर रहने वाले मनुष्य बहुधा मनुष्यता से रहित ही पाए जाते हैं। आत्मा परमात्मा का एक अंश मात्र है। उसे जो कुछ शक्ति और प्रतिभा प्राप्त है, ईश्वर की ही विभूति है। जिसमें यह विभूति जितनी कम पड़ जाती है, वह उतना ही दीनहीन बना रहता है। शक्ति का स्रोत जिस उद्गम से प्रवाहित होता है, उसके साथ संबंध जोड़ लेने से सामान्य जीव को भी शक्ति का पुंज बनने में देर नहीं लगती। बिजली घर के साथ जुड़े हुए पतले पतले तार अपने भीतर इतनी शक्ति धारण कर लेते हैं कि उनके द्वारा सैकड़ों घोड़ों की शक्ति वाली मशीनें धड़धड़ाती हुई चलने लगती हैं। इनको स्पर्श करने वाले बल्ब अंधेरी रात को दिन जैसा प्रकाशवान बना देते हैं। बिजली घर से जब तक संबंध है, तभी तक उन तारों में यह विभूति रहती है कि उनके स्पर्श से चमत्कार उत्पन्न हो सके। जब वह संबंध कट जाता है, तारों को बिजली घर के विद्युत भंडार की धारा का प्रवाह मिलना रुक जाता है तो फिर उनका कोई महत्व नहीं रह जाता। देखने में पहला जैसा लगने पर भी वे न प्रकाश उत्पन्न करते हैं और न मशीनें चला पाते हैं। तार का मूल्य बिजली घर से संबंध होने के कारण ही तो था। वह टूट गया तो फिर उसकी महत्ता कहाँ स्थिर रह सकती थी? आत्मा के द्वारा अनेक लौकिक और पारलौकिक प्रयोजन पूर्ण किए जाते हैं। अनेकों सफलता और समृद्धियों को प्राप्त करने का श्रेय आत्मबल को ही दिया जा सकता है। शरीर की दृष्टि से सब मनुष्य लगभग समान होते हैं।
देह के बल पुंजों में कोई विशेष अंतर नहीं होता। फिर भी मनुष्य मनुष्य के बीच ज़मीन आसमान का अंतर पाया जाता है। एक भीरु है तो दूसरा दुस्साहसी, एक दुष्ट है तो दूसरा महात्मा, एक तृष्णा वासना की मृग मरीचिका में भटकता है, दूसरा आनंद और उल्लास का परितृप्ति का रसास्वादन करता है। एक के उद्वेग और शोक संताप का ठिकाना नहीं, दूसरे को संतोष की शक्ति आह्लादित किए रहती है। एक को संपूज्य और दूसरे को तिरस्कृत देखते हैं। एक प्रगति की ओर बढ़ रहा है तो दूसरा पतन के गर्त में गिरता ही चला जा रहा है। इस प्रकार के असाधारण अंतर मनुष्य की आंतरिक आत्मिक स्थिति की भिन्नता के कारण होते हैं। आत्मबल संसार के सब बलों में श्रेष्ठ है। धन बल, शरीर बल, बुद्धि बल, संख्या बल आदि अनेक बलों के द्वारा मनुष्यों को विविध प्रकार की सफलताएँ मिलती हैं, पर उन सबके मूल में आत्मबल की ही प्रधानता रहती है। उसके अभाव में अन्य सब बल बालू की भीत की तरह अस्थिर रहते हैं। जरा सा आघात लगते ही उनके अस्त व्यस्त होने में देर नहीं होती। जीवन की सार्थकता आत्मबल पर ही निर्भर रहती है, अन्य बल तो छाया मात्र है। आत्मा को जब भी स्थायी बल प्राप्त होता है, तब उसे वह उपलब्धि परमात्मा से ही मिली होती है। मोती समुद्र से ही निकलते हैं, उनका उपयोग कहीं भी किसी कार्य के लिए भी किया जा सकता है, पर उसकी उत्पत्ति समुद्र के अतिरिक्त और कहीं नहीं होती। इसी प्रकार आत्मबल का वरदान भी परमात्मा से प्राप्त होता है। अंधा लाठी के सहारे अपनी मंजिल पार करता है। जीव भी इस पाप ताप के अंधकार से भरे संसार से जीवन लक्ष्य प्राप्त करने की यात्रा ईश्वर का अवलंबन करके ही पूर्ण कर सकता है। परमात्मा समस्त उच्च शक्तियों और संभावनाओं का केंद्र है। उसी भंडार से आत्मा अपनी अभिष्ट वस्तुएँ उपलब्ध करता है। इसी अमृत को पीकर उसकी प्यास बुझती है। पपीहा जब तक तृषित ही रहता है, जब तक उसे स्वाति नक्षत्र की वर्षा का जल नहीं मिलता, आत्मा भी तब तक अतृप्त ही रहती है, जब तक उसे प्रभु की शरणागति प्राप्त नहीं हो जाती। नवजात शिशु अपनी माता का पैपान करके ही जीवन धारण कर सकने में समर्थ होता है। मानवीय महानताएँ भी परमात्मा के सानिध्य से प्राप्त होती हैं। प्रभु की अवज्ञा करके अहंकार में परमात्मा को विस्मरण करके अपने पुरुषार्थ के आधार पर कुछ भौतिक संपदाएँ भी प्राप्त की जा सकती हैं, पर आंतरिक महानता, उदार दृष्टिकोण एवं प्राणी मात्र के प्रति आत्मीयता का वरदान केवल ईश्वर की अनुकंपा से ही मिल पाता है।
बिना डोरी के पतंग की तरह जीव निरुद्देश दिन काटता रहता है, पर जब भगवान के साथ वह अपना संबंध बना लेता है तो उसे अपने स्वरूप और लक्ष्य का पता चल जाता है। तब मंजिल को पूरी करने का क्रम भी वह जान लेता है और दृढ़तापूर्वक नियत दिशा में चलते हुए उन सब विभूतियों को प्राप्त कर लेता है, जिन्हें प्राप्त करने के लिए उसे यह सुर दुर्लभ मानव शरीर मिला होता है। पाप का प्रलोभन और आपत्तियों का भय मनुष्य को पग पग पर पथ भ्रष्ट करता है। ऐसी परिस्थितियाँ सामने आती ही रहती हैं, जिनके अनुसार अनुचित मार्ग को अपनाकर आकर्षक लाभ उठाया जाना संभव होता है। ऐसे विघ्न भी आते ही रहते हैं, जो सन्मार्ग छोड़कर कुपथ अपना लेने से टल सकते हैं। आधार विहीन व्यक्ति ऐसे अवसरों पर स्थिर नहीं रह सकते, उन्हें पथभ्रष्ट होते देर नहीं लगती। छोटे से परीक्षा अवसर आने पर भी वे अपनी प्रामाणिकता खो बैठते हैं। धर्म और नीति की पतवार हाथ से छूट जाती है और जमाने की बहती हुई धारा में डोलती हुई उनकी नाव भी भंवर में जा धसती। उस विपत्ति से छुड़ा सकने की सामर्थ्य केवल प्रभु आश्रय में ही है। भगवान का संबल पकड़े रहने से ही जीव अपनी रक्षा पतनकारी आंधी तूफानों से कर सकता है। इसी आश्रय को लेकर भवनिधि से पार उतर सकना संभव होता है। जिसने सच्चे मन से भगवान का आश्रय लिया, उसे सन्मति का वरदान मिला। मति का सही दिशा में लगाना, न लगाना ही जीवन क्रम को सफलता, असफलता का आधार होता है। जिसकी जीवन के सदुपयोग की चिंता हो गई, जिसने सत्य का धर्म और पवित्रता का अवलंबन ग्रहण कर लिया, उसे अपने भीतर आत्मसंतोष और बाहर से सहयोग एवं सम्मान की तरंगे उठती दिखाई देंगी और वह उसी आनंद से निमग्न होकर मानव जीवन की सफलता का रसास्वादन कर रहा होगा। यह अवसर ईश्वर की कृपा से ही मिलता है। पुरुषार्थ से भौतिक वैभव भले ही मिले, पर आत्मविकास के साधन तो भगवान की कृपा से ही संभव होते हैं। जो प्रभु के आगे अपना हृदय खोल कर रखता है, उनकी करुणा के लिए प्यासे की तरह पुकारता है, उसे निश्चय ही अतृप्त नहीं रहना पड़ता। कुतुबनुमा की सुई उत्तर की ओर ही मुंह करके स्थिर रहती है। जब तक उसे दूसरी दिशाओं में घुमाया जाता रहेगा, तब तक वह अस्थिर ही बनी रहेगी। स्थिरता तब आती है जब आधार का सही आश्रय मिल जाता है। आत्मा का लक्ष्य परमात्मा की प्राप्ति है। जब तक यह दिशा प्राप्त नहीं होती, तब तक अस्थिरता उद्विग्नता, चंचलता एवं अशांति ही बनी रहती है। पर जब लक्ष्य की दिशा में पग उठने लगते हैं, परमात्मा को प्राप्त करने की लगन लग जाती है, तब उस प्रयत्न का प्रत्येक चरण जीवात्मा के लिए शांति का सृजन करने लगता है। जीव स्वयं तो निर्बल तुच्छ है, उसे विशालता और महानता परमात्मा के सानिध्य से ही उपलब्ध होती है। इसके लिए जो प्रयत्न करता है, वही बुद्धिमान है। दूरदर्शिता की एकमात्र कसौटी यह है कि अपने सुदूर भविष्य को उज्जवल बनाने के लिए भावना उठे, विचारणा चले और क्रिया आरंभ हो। जानते, समझते और चाहते हुए भी वह हो नहीं पाता। पैर कदम कदम पर डगमगाते हैं, विपन्नताएँ मार्ग रोक कर खड़ी होती हैं, विभीषिकाएँ निराश करती हैं और सांसारिक आकर्षणों का जाल अपने बंधनों में कसकर बाँध लेता है। इस कुचक्र में फंसा हुआ जीव कुछ कर नहीं पाता। श्रेय प्राप्ति का उद्देश्य प्रेय की उलझन में ही फंसा रह जाता है। इस चक्रव्यूह से उद्धार केवल भगवान की कृपा से ही हो सकता है और वह तब मिलती है जब भक्त सच्चे मन से आतुर होकर भगवान को पुकारता है। प्रार्थना में बड़ी शक्ति है। वह भगवान को भक्त के समीप खींच लाती है या भक्त को भगवान तक पहुँचा देती है। सच्चे मन से की हुई अंतरात्मा की आर्त पुकार कभी अनसुनी नहीं की जा सकती। भगवान उसे सुनते हैं और पूरा करते हैं। शर्त एक ही है, प्रार्थना सच्ची होनी चाहिए। सच्ची प्रार्थना का अर्थ है आत्मकल्याण के लिए पाप तापों से, प्रलोभन, आकर्षणों से बचने और सन्मार्ग पर चलने की उत्कट आकांक्षा और उसकी अभिव्यक्ति। भौतिक कष्टों की निवृत्ति और सफलताओं की प्राप्ति के लिए भावनाशील भक्त अपने भगवान को कष्ट देना उचित न समझेगा। इस संबंध में तो वह अधिक से अधिक इतना ही कह सकता है कि विपत्तियों से लड़ने, प्रारब्ध कर्मों को हँसते हुए सहने और पुरुषार्थ के बल पर आवश्यक साधनों को उपार्जित करने योग्य उसे आवश्यक साहस, धैर्य और स्वभाव मिल जाए तो उतना ही पर्याप्त है। शीर्षक, उपासना ही नहीं, साधना भी। जितना महत्व उपासना का है, उतना ही साधना का भी है। हमें उपासना पर ही नहीं, साधना पर भी ध्यान और ज़ोर देना चाहिए। जीवन को पवित्र और परिष्कृत, संयत और संतुलित, उत्कृष्ट और आदर्श बनाने के लिए अपने गुण, कर्म, स्वभाव को उच्च स्तरीय बनाने के लिए निरंतर प्रयत्न करना चाहिए। इस प्रयत्न का नाम ही जीवन साधना अथवा साधना है। उपासना पूजा तो निर्धारित समय का क्रियाकलाप पूरा कर लेने पर समाप्त हो जाती है, पर साधना 24 घंटे चलानी पड़ती है।
अपने हर विचार और हर क्रिया पर चौकीदार की तरह कड़ी नज़र रखनी पड़ती है कि कहीं कुछ अनुचित, अनुपयुक्त तो नहीं हो रहा है। जहाँ भूल दिखाई दी कि उसे तुरंत सुधारा, जहाँ विकार पाया कि तुरंत उसकी चिकित्सा की, जहाँ पाप देखा कि तुरंत उससे लड़ पड़े। यही साधना है। जिस प्रकार सीमा रक्षक प्रहरियों को हर घड़ी शत्रु की चालों और घातों का पता लगाने और जूझने के लिए लैस रहना पड़ता है, वैसे ही जीवन संग्राम के हर मौके पर हमें सतर्क और तत्पर रहने की आवश्यकता पड़ती है। इसी तत्परता को साधना कहा जा सकता है। यह सोचना ठीक नहीं है कि भजन करने मात्र से पाप कट जाएँगे और ईश्वर प्रसन्न हो जाएँगे। अतएव जीवन को शुद्ध बनाने अथवा कुमार्गामिता से बचने की आवश्यकता नहीं। इसी भ्रमपूर्ण मान्यता ने आध्यात्म के लाभों से हमें वंचित रखा है। यह भ्रम दूर हटाया जाना चाहिए और भारतीय अध्यात्म का तत्वज्ञान एवं ऋषि अनुभव के आधार पर यही निष्कर्ष अपनाना चाहिए कि उपासना और साधना आध्यात्मिक प्रगति के दो अविच्छिन्न पहलू हैं। दोनों एक दूसरे से पूरक हैं। एक के बिना दूसरा अपूर्ण है। जिस तरह अन्न और जल, रात और दिन, शीत और ग्रीष्म, स्त्री और पुरुष का जोड़ा है, उसी प्रकार उपासना और साधना भी अन्योन्याश्रित है। एक के बिना दूसरा अकेला असहाय एवं अपूर्ण ही बना रहेगा। इसीलिए दोनों को साथ लेकर अध्यात्म मार्ग पर प्रगतिशील होना ही उचित और आवश्यक है। सच्चे आस्तिक एवं सच्चे ईश्वर भक्त का जीवन क्रम उत्कृष्ट, आदर्शवादी एवं परिष्कृत होना ही चाहिए। नशा पीने पर मस्ती आनी ही चाहिए। भक्ति का प्रभाव सज्जनता और प्रगतिशीलता के रूप में ही दिखना ही चाहिए। इसीलिए हमारा उपासना क्रम सांगोपांग होना चाहिए और उसमें आत्मनिरीक्षण, आत्मसुधार, आत्मनिर्माण एवं आत्म विकास की परिपूर्ण प्रक्रिया जुड़ी ही रहनी चाहिए। उपासना और साधना का स्वतंत्र अस्तित्व है। एक को कर लेने से दूसरे की पूर्ति हो जाएगी, यह सोचना उचित नहीं। लाखों साधु बाबा पंडा पुजारी भजन ध्यान में नित्य घंटों समय लगाते हैं, पर उनका जीवन प्राय घृणित एवं निकृष्ट स्तर का बना रहता है। इससे स्पष्ट है कि उपासना अपने स्थान पर अपने प्रयोजन के लिए ठीक है, पर वह साधना की आवश्यकता पूरी नहीं कर सकती। यदि कर सकी होती तो हर भजन करने वाला सच्चरित्र पाया जाता, पर ऐसा होता कहाँ है? इससे स्पष्ट है कि हमें साधना के लिए पृथक से प्रयत्न करना होगा। जीवन शोधन और जीवन विकास की साधना पद्धति को उतना ही उससे भी अधिक महत्व देना होगा जितना कि उपासना को देना है। साधना रहित उपासना विडंबना मात्र बनकर रह जाती है, किंतु यदि साधना को सर्वांगपूर्ण बना लिया है जीवन को उत्कृष्ट बना लिया जाए तो बिना उपासना के भी आध्यात्म प्रयोजन की पूर्ति हो सकती है। ईश्वर की भावनात्मक पूजा की तरह ही सद आचरण द्वारा भी उपासना की जा सकती है। हम निष्पाप बने इतना ही पर्याप्त नहीं, वरन यह भी आवश्यक है कि अपने कर्म एवं स्वभाव में सद्गुणों का समुचित समावेश करके दिव्य जीवन बनावें और उसके द्वारा अपना और समस्त समाज का कल्याण करें। व्यक्तित्व को परिष्कृत और विकसित करते हुए भी हम आत्मिक प्रगति के मार्ग पर बढ़ते हैं और पूर्णता का लक्ष्य प्राप्त कर सकने में सफल होते हैं। अतएव यही सनातन क्रम चला आता है कि हर अध्यात्म प्रेमी ईश्वर की उपासना के साथ जीवन को उत्कृष्ट बनाने की साधना भी करे। हमारा समस्त जीवन ही साधनामय बने। मानव जीवन ईश्वर की एक अनमोल अमानत है। इसे आदर्श एवं उत्कृष्ट बनाना ही अपनी बुद्धिमत्ता और दूरदर्शिता का परिचय देना है। भगवान ने हमारी पात्रता की कसौटी के रूप में यह मनुष्य शरीर दिया है और यह परखा है कि हम उसका उत्तरदायित्व संभालने की स्थिति में है या नहीं। यदि इस कसौटी पर खरे उतरे तो ऋषत एवं देवत जैसे उच्च उत्तरदायित्व प्रदान कर अंततः अपना ही अंग बना लेता है। पर यदि मनुष्यत्व ऐसी परीक्षा में सफल न हो सके, इतना छोटा उत्तरदायित्व भी संभाल न सके तो जिस स्तर के हम हैं, उसी निम्न योनियों में पड़े रहने के लिए वापस भेज देता है। गैर जिम्मेदार सरकारी कर्मचारी रिवर्ट कर छोटे पदों पर उतार दिए जाते हैं। हमें भी अपनी निकृष्ट मनोभूमि के अनुरूप निम्न योनियों में उतरना पड़ सकता है। अस्तु प्रयत्न यह होना चाहिए कि मानव जीवन के महान उत्तरदायित्व को वहन करने के लिए हम पग पग पर सतर्कता बरतें, निम्न योनियों के संचित कुसंस्कारों को हटावें और मानवोचित गुण कर्म स्वभाव की सद्भावना और सत्प्रवृत्तियों की अभिवृद्धि करें। यह प्रयत्न तभी सफल हो सकता है जब हर घड़ी अपने आप के ऊपर चौकसी रखी जाए। अपने संबंध में असावधान रहने से उसी ढर्रे पर अपनी गाड़ी भी लुढ़कने लगती है, जिससे आसपास घिरे हुए निकम्मे लोगों का जीवन फूहड़पन के साथ बर्बाद होता चला जा रहा है। आवश्यकता ऐसी विवेकशीलता की है जो अपने संबंध में सतर्कता बरतने और दूसरे गंदे लोगों का अनुकरण न करके अपना मार्ग स्वतः निर्धारण करने का साहस प्रदान कर सके। ऐसा साहस ही अध्यात्म है जो आदर्श जीवन जीने की गतिविधियों का निर्माण करे और उसी रास्ते पर उत्साहपूर्वक घसीट ले चले। जिन लोगों के बीच हमारा रहना है, उसमें से अधिकांश बड़े स्वार्थी, संकीर्ण, ओछे, गंदे लोग हैं। इनकी कोशिश अपने ही ढर्रे पर साथियों को भी घसीट ले चलने की होती है।
वे उत्कृष्ट जीवन जीने वालों का मज़ाक बनाते हैं, निंदा और विरोध करते हैं और तरह तरह की अड़चने खड़ी करते हैं। जो इनसे डर गया, वह गंदा जीवन जीने के लिए विवश होगा, पर जिसने साहस करके अपना पथ स्वयं निर्धारण करने का संकल्प कर लिया और पड़ोसियों की उपेक्षा करके उत्कृष्टता की गतिविधियाँ अपनाने के लिए दृढ़तापूर्वक चल पड़ा, वही जीवनोद्देश्य की प्राप्ति में सफल होता है। अध्यात्म साहसी शूरवीरों का आदर्शवादी और उत्कृष्ट लोगों का मार्ग है।